जब चुनाव का समय आता है तो विधायक जी धूल फांकते हुए आपके पास पहुँचते हैं और उसके बाद शायद विधायक जी नदारद हो जाते हैं, आपको दिखाई तक नहीं देते हैं। लेकिन प्रशांत किशोर की पार्टी एक ऐसा नियम बनाने जा रही है जिससे आप अपने चुने हुए विधायक अगर काम नहीं कर रहे हैं या फिर आप अपने विधायक से खुश नहीं है तो उनको उनकी सीट से हटवा सकते हैं। अब पूरी कहानी क्या है और Jan Suraj का ये नियम कैसे बन रहा है, प्रशांत किशोर इस नियम का हवाला कैसे दे रहे हैं, दावा कैसे कर रहे हैं, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएँगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। अब आइए सीधा Jan Suraj पर लौटते हैं। प्रशांत किशोर हर बार इस बात का दावा करते हैं कि Jan Suraj का जो संविधान बन रहा है, पार्टी का जो संविधान बन रहा है, वो ऐसा होगा जैसा किसी भी पार्टी का नहीं है। और इसको बनाने वाले जो लोग हैं वो कितने काबिल हैं, जब आप उनका नाम सुनेंगे, उनका पद सुनेंगे तो आप भौचक्के रह जाएँगे और आपको इस बात से विश्वास नहीं होगा कि क्या कोई राजनीतिक पार्टी का संविधान जो है ऐसे लोग लिख सकते हैं। अब आइए सबसे पहले Jan Suraj के संविधान की जब भी बात करते हैं प्रशांत किशोर तो इस बात का दावा करते हैं कि Jan Suraj के संविधान में हर तरीके का व्यवस्था होगा, हर समस्या का निदान निकाला जाएगा। और अब समझ लीजिए कि Jan Suraj का जो संविधान बन रहा है उसके निर्माणकर्ता जो लोग हैं उनका नाम सामने आ चुका है और सब IAS IPS है। मतलब IAS और IPS की फौज से प्रशांत किशोर जो है Jan Suraj पार्टी का संविधान तैयार करवा रहे हैं और इस कारण से इस बात की गुंजाइश ज्यादा है कि Jan Suraj का जो संविधान बनेगा वो बेहतर बनेगा और बाकी राजनीतिक पार्टियों से बिल्कुल अलग होगा। अब आइए इस संविधान को बनाने वाली कमेटी में लोग कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहले अरविंद कुमार सिंह हैं। अरविंद कुमार सिंह IAS ऑफिसर हैं और ये इस कमेटी के एक तरीके से कर ली, कह लीजिए कि मुखिया रहेंगे। अरविंद कुमार सिंह जो है कैमूर और पूर्णिया जिले में डीएम रह चुके हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट रह चुके हैं और जब वो उन्होंने रिटायर किया था तो स्टेट फूड कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर पद से वो रिटायर हुए थे। राकेश मिश्रा जो है वो अगला नाम है। राकेश मिश्रा IPS है, 86th बैच के IPS है और डीजी होमगार्ड के पद से रिटायर किए हैं। उसके बाद अगला नाम जो है वो लल्लन जी का है। लल्लन जी जो है सहरसा में कमिश्नर रह चुके हैं, नवादा में, कटिहार में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट रह चुके हैं, कलेक्टर रह चुके हैं। उसके बाद अगला जो नाम है वो है रामविलास पासवान का। रामविलास पासवान जी जो है वो कैबिनेट के अपर सचिव के पद से रिटायर किए हैं और वो भी एक IAS अधिकारी हैं। उसके बाद अगला नाम जो है अजय कुमार द्विवेदी का है, वो भी एक IAS अधिकारी हैं और स्पेशल सेक्रेटेरिएट कैबिनेट से रिटायर किए हैं। उसके बाद अगला जो नाम है सुरेश कुमार शर्मा है, वो भी एक IAS अधिकारी है और बिहार प्रशासनिक सेवा के अध्यक्ष रहे हैं चार सालों तक। और उसके बाद अब आइए प्रशांत किशोर की इस टीम के बारे में जानने के बाद ये जान लीजिए कि प्रशांत किशोर की वो कौन सी खास रणनीति है जिसके कारण आप किसी भी विधायक से उसका पद छीन सकते हैं। सबसे पहले ये जो कमेटी है, आपने देखा कि सभी IAS और IPS अधिकारियों से भरी पड़ी है। मतलब IAS और IPS मिलकर के Jan Suraj का जो संविधान है उसको लिख रहे हैं और इस कारण से इस बात की गुंजाइश ज्यादा है कि बाकी के राजनीतिक दलों से बिल्कुल अलग होगा Jan Suraj का संविधान। अब उसके बाद प्रशांत किशोर एक बात का दावा कर रहे हैं और दावा यह है कि जिन मतदाताओं को विधायक चुनने का मौका मिलता है, सांसद चुनने को मौका मिलता है, उन्हीं को एक और मौका दिया जाएगा और वो अपने द्वारा चुने गए सांसद और विधायकों को उनका पद छिनवा सकते हैं, उनको हटवा सकते हैं, इस्तीफा दिलवा सकते हैं। अब ये कैसे होगा इस बात को समझिए। भारत के संविधान में एक नियम है कि अगर आप किसी व्यक्ति के पद पर रहने से खुश नहीं है या फिर उस पर कोई आरोप है तो आप उसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाते हैं और फिर अविश्वास प्रस्ताव अगर पास हो जाता है तो उस व्यक्ति को अपना पद छोड़ना पड़ता है। और ठीक इसी तर्ज पर प्रशांत किशोर की पार्टी Jan Suraj के संविधान में भी एक आर्टिकल जोड़ा जा रहा है जिसका नाम है राइट टू रिकॉल, मतलब वाप चुने हुए प्रतिनिधि को वापस बुलाने का अधिकार। और प्रशांत किशोर इसके बारे में बात करते हुए इस बात का दावा करते हैं कि अगर आप किसी को वोट देते हैं, वो विधायक बन जाते हैं या फिर सांसद बन जाते हैं और फिर वो आपका काम नहीं कर रहे हैं, ढंग से काम नहीं कर रहे हैं और आप अपने जनप्रतिनिधि से खुश नहीं है, तो आप उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं और फिर उस अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग होगी और एक निश्चित आंकड़े के को अगर वो वोटिंग पार कर जाती है, अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में ज्यादा वोट आ जाता है, तो फिर उस चुने हुए जनप्रतिनिधि को इस्तीफा देना पड़ेगा और Jan Suraj उनसे इस्तीफा लेगी। अब आप इस बात को समझिए कि आज तक तमाम राजनीतिक दलों में से किसी भी दल ने ऐसा नियम नहीं बनाया है, ऐसा कायदा नहीं बनाया है कि आप अपने चुने हुए जनप्रतिनिधि को वापस बुला लें, उनसे उनका पद छीन लें। लेकिन Jan Suraj ये करने जा रही है और प्रशांत किशोर की जो ये संविधान है वो वास्तव में बिल्कुल अलग नजर आ रही है। और अगर प्रशांत किशोर जिस बात का दावा कर रहे हैं ये बात अगर बिल्कुल सही होती है तो आप समझ लीजिए कि बिहार की राजनीति में एक अलग भूचाल आएगा और इस कारण से वो जनप्रतिनिधि जिसको लोग चुनते हैं उनमें जनता का खौफ रहेगा और उसके बाद हो सकता है कि वो डर के मारे काम करेंगे, काम के जगह पर आराम नहीं करेंगे। बाकी अब आप प्रशांत किशोर की इस संविधान निर्माण करने वाली टीम के बारे में क्या सोचते हैं, उनके इस राइट टू रिकॉल पॉलिसी के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।